नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों, कोविड के बाद से जैसे ही सिचुएशन नॉर्मल हुई है तभी से मानो फिल्मों की बाढ़ सी आ गई हो। हर शुक्रवार अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ की तरफ से इतनी बड़ी-बड़ी फिल्में रिलीज़ हो रही हैं कि समझ में नहीं आता कौन सी फिल्म देखें और कौन सी फिल्म को स्किप करें। आने वाली 3 जून को तो तीन बड़ी फिल्में पैन इंडिया लेवल पर क्लैश करने वाली हैं। एक फिल्म है महान वीर योद्धा सम्राट पृथ्वीराज चौहान जी के जीवन पर, दूसरी फिल्म है मेजर संदीप उन्नीकृष्णन की लाइफ पर बनी फिल्म मेजर और तीसरी फिल्म है डायरेक्टर लोकेश कनकराज की फिल्म विक्रम, जिसमें लेजेंडरी एक्टर kamal haasan, vijay sethupathi और मलयालम सुपरस्टार fahadh faasil नजर आने वाले हैं। सब्जेक्ट वाइज ये तीनों ही फिल्में बड़ी और खास हैं। ये क्लैश 3 से 4 फिल्मों का भी हो सकता है। दरअसल अजय देवगन की हाईली एंटिसिपेटेड मूवी मैदान की रिलीज डेट भी अभी तक 3 जून के लिए ही लॉक करके रखी गई है। ये फिल्म भी सब्जेक्ट वाइज काफ़ी खास है। दरअसल इस बायोग्राफिकल स्पोर्ट फिल्म की कहानी जाने माने फुटबॉल प्लेयर सैयद अब्दुल रहीम की कहानी पर बेस्ड होगी। ये फिल्म 50 और 60 के दशक की पृष्ठभूमि पर बनी एक पीरियड फिल्म होगी। बहरहाल अभी तक फिल्म का ट्रेलर रिलीज नहीं हुआ है, इसलिए ज़्यादा कुछ इस फिल्म के रिगार्डिंग कह नहीं सकते। फिलहाल के लिए हम akshay kumar की मूवी prithviraj, adivi sesh की मूवी major और kamal haasan की मूवी vikram पर चर्चा करेंगे और प्रेडिक्ट करेंगे कि कौन सी फिल्म कहां पर कितना अच्छा परफॉर्म कर सकती है। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा स्फूर्ति ऐप के बारे में, और ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। दरअसल स्फूर्ति इंडिया का first short film based OTT platform है, जहां आपको फ्री में अलग-अलग भाषाओं में शॉर्ट फिल्म देखने को मिल सकती है। ये totally made in India app है जो गूगल प्ले स्टोर पर भी अवेलेबल है। ये अपने अर्ली फेज में है, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके कम से कम एक बार चेकआउट ज़रूर करें। दोस्तों, बात करें 3 जून को रिलीज़ होने वाली कंफर्म फिल्मों की, तो ये फिल्में हैं विक्रम, पृथ्वीराज और मेजर। ये फिल्में कहां-कहां रिलीज़ हो रही हैं ये जानना ज़रूरी है। ये जो फिल्म है मेजर, ये एक पैन इंडिया फिल्म नहीं है। इस फिल्म को तेलुगु और हिंदी में ही रिलीज़ किया जा रहा है। क्योंकि फिल्म के स्टार का स्टारडम वैसे उतना नहीं है जितना कि तेलुगु के बड़े-बड़े स्टार्स का होता है, मगर वे जिस शख्सियत का रोल प्ले कर रहे हैं वो महान है। साथ ही साथ फिल्म के साथ महेश बाबू का नाम जुड़ा है, इसलिए आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में मेजर फिल्म लोगों की पहली चॉइस तो रहेगी ही। फिल्म के ट्रेलर को जिस तरह का पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला है, लोगों की भावनाएं इस फिल्म से जिस तरह से जुड़ी हैं, उससे तो यही फिल्म सबसे तगड़ी मालूम पड़ रही है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में kamal haasan सर का भी अच्छा वर्चस्व रहा है, इसलिए विक्रम फिल्म को आंध्र प्रदेश और तेलंगाना डिस्ट्रिक्ट में हल्के में नहीं लिया जा सकता। फिल्म में vijay sethupathi और fahadh faasil भी हैं, जिनकी अपनी अपनी फैन फॉलोइंग है। यहाँ ये ज़रूर है कि akshay kumar की मूवी पहली बार तेलुगु में डब होकर रिलीज हो रही है। akshay kumar के लिए ये नया मार्केट है। वैसे आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में अच्छी खासी हिंदी ऑडियंस है जो हिंदी फिल्मों को देखती आई है। akshay kumar की पिछली फिल्म सूर्यवंशी, जिसे बिना तेलुगु में डब किए हुए आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में रिलीज़ किया गया था, उस फिल्म ने सात करोड़ सत्तर लाख की कमाई करी थी। इस बार तो यहाँ तेलुगु और हिंदी वर्जन दोनों चलेंगे। यहाँ से उम्मीद लगा सकते हैं कि akshay kumar की ये फिल्म अकेले तेलुगु स्टेट से 15 से 20 करोड़ की कमाई कर सकती है। लेकिन हाँ, तमिलनाडु में akshay kumar की मूवी prithviraj का चलना ज़्यादा मुश्किल है। पिछली बार akshay kumar की मूवी सूर्यवंशी ने तमिलनाडु और केरला दोनों स्टेट में मिलाकर एक करोड़ चौवन लाख रुपए की कमाई करी थी। अब देखना दिलचस्प होगा कि फिल्म को तमिल में डब करके जब तमिलनाडु में रिलीज किया जा रहा है तो वहाँ की ऑडियंस किस तरह से रिएक्ट करती है। वैसे भी मेजर फिल्म तमिल में डब नहीं हो रही, इसलिए तमिल बॉक्स ऑफिस पर तो kamal haasan सर की फिल्म का ही डोमिनेंस रहने वाला है। दोस्तों, kamal haasan सर का पिछले कई सालों से मार्केट थोड़ा डाउन चल रहा है। इनफैक्ट 2018 में रिलीज हुई विश्वरूपम 2 के डिजास्टर होने के बाद से तो वो फिल्मों में नजर ही नहीं आए। लेकिन kamal haasan सर के स्टारडम को समझने के लिए इतना ही काफ़ी है कि ये 2013 में ही अपनी फिल्म विश्वरूपम 1 से 220 करोड़ की कमाई करने के रिकॉर्ड अपने नाम पर रखे हुए हैं। इनके कमबैक को लेकर खासा चर्चा है। डायरेक्टर न्यू एज डायरेक्टर है, उसकी कहानी, एग्जीक्यूशन और विजन पर तो डाउट किया ही नहीं जा सकता। और अगर वैसे ही फिल्म में vijay sethupathi, fahadh faasil, सूर्या और लेजेंडरी एक्टर kamal haasan सर का नाम जुड़ा हो तो आप सोच ही सकते हैं फिल्म की कहानी का क्या लेवल होगा। 3 जून को रिलीज हो रही विक्रम फिल्म का हर इंडस्ट्री में प्लस पॉइंट है। तमिलनाडु में तो इस फिल्म का एकल डोमिनेंस होगा ही, तेलुगु वर्जन में भी kamal haasan के स्टारडम के चलते इस फिल्म को अच्छी ओपनिंग लगेगी। और रही बात मलयालम इंडस्ट्री की तो fahadh faasil का नाम ही काफ़ी है। kamal haasan और fahadh faasil का नाम होने भर से ही वहां की ऑडियंस इस फिल्म के लिए खींची चली आएगी। रही बात विक्रम फिल्म के हिंदी वर्जन की तो डेफिनेटली हिंदी बेल्ट में विक्रम और मेजर दोनों फिल्म को स्ट्रगल करना पड़ सकता है। दरअसल akshay kumar की फिल्म prithviraj की बात करें तो ट्रेलर ने डेफिनेटली निराश किया है, मगर फिल्म के गाने हरिहरा ने डेफिनेटली उस निराशा को कम करने का काम भी किया है। ऊपर से डायरेक्टर चंद्र प्रकाश द्विवेदी का जिस तरह का डेडिकेशन इस फिल्म के लिए बताया जा रहा है, उससे तो यही लगता है कि ये फिल्म अच्छा परफॉर्म करेगी। न सही akshay kumar के लिए, मगर महान सम्राट पृथ्वीराज चौहान की गाथा को बड़े पर्दे पर देखने के लिए डेफिनेटली लोग तो थिएटर जाएंगे ही। अगर फिल्म को शुरुआती रिव्यू अच्छे मिले तो डेफिनेटली तगड़ी कमाई कर सकती है। रही बात स्क्रीन की तो अभी तक जितनी भी पैन इंडिया फिल्मों का क्लैश हुआ है उसमें बॉलीवुड फिल्मों को ज़्यादा ही स्क्रीन्स मिलती आई हैं, चाहे वो गंगूबाई हो या फिर 83। akshay kumar की एक तगड़ी फैन फॉलोइंग है जिसका हिसाब थिएटर एग्जीबिटर्स पहले ही लगा के बैठे रहते हैं। वैसे भी ऑब्वियसली ये यश राज के बैनर की फिल्म है तो स्क्रीन तो नो डाउट इस फिल्म को काफ़ी ज़्यादा मिलेंगे ही। बात करें विक्रम फिल्म के हिंदी बेल्ट में रिलीज होने की तो अभी तक जितनी भी तमिल फिल्में हिंदी बेल्ट में रिलीज हुई हैं वो गच्चा खा जाती हैं। एक तो फिल्म को स्क्रीन्स नहीं मिलते और ऊपर से स्टार्स प्रमोशन नहीं करते, चाहे वो ईटी हो, वलीमई हो या फिर बीस्ट हो। थैंकफुली kamal haasan सर पिछले ही दिनों द कपिल शर्मा शो पर पहुंचे, that mean कि वे प्रमोशन कर रहे हैं। फिल्म में kamal haasan साहब हैं इसलिए डिसेंट स्क्रीन इस फिल्म को तो डेफिनेटली मिलेंगी। मेजर का भी हिंदी बेल्ट में अच्छा खासा हाइप है, स्क्रीन तो मिल सकती है, लेकिन यहाँ पर adivi sesh को प्रमोशन करना चाहिए। कंक्लूजन ये है कि अभी हिंदी बेल्ट में akshay kumar की फिल्म लीडिंग पोजीशन पर है। स्क्रीन्स, स्टारडम और स्केल तीनों ही पैरामीटर्स पर prithviraj के कंपैरिजन में मेजर और विक्रम दोनों ही फिल्मों को बहुत कम शोज मिलेंगे। उसके बाद पूरा मामला रिव्यू और वर्ड ऑफ माउथ पर ही डिपेंड करेगा। वैसे हिंदी बेल्ट में कौन सी फिल्म चलती है ये देखना काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प होगा। इस बार साउथ फिल्में ही नहीं हिंदी बेल्ट में, बल्कि हिंदी फिल्म भी साउथ स्टेट्स में चैलेंज करने जा रही है। आपको क्या लगता है कि कौन सी फिल्म आगे निकलेगी? आप किस फिल्म को प्रेफरेंस देंगे और किस फिल्म के लिए सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हैं? हमें नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। और दोस्तों, जाते जाते एक बार फिर आपको रिमाइंड करा दूं कि स्फूर्ति ऐप को डाउनलोड करना बिल्कुल भी ना भूलें। लिंक आपको नीचे पिन कमेंट में दिया गया है। तो दोस्तों, ये रहा आज का हमारा एक स्पेशल वीडियो। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ अगर आपके पास कोई अच्छा सा टॉपिक हो तो वो भी सजेस्ट करें। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।